नमस्ते दोस्तों, मैं सत्यजीत गायकवाड़ एक बार फिर से आपके लिए लेकर आया हूँ एक और नई एजुकेशनल video, जिसमें आज हम सीखेंगे linear equations in two variables. Linear equations in two variables इस चैप्टर की ये फिफ्थ video है। तो इससे पहले अगर आपने चार video नहीं देखी, पहली चार video नहीं देखी, तो जल्दी से जाकर उन्हें देखिए और उसके बाद ये video कंटिन्यू कीजिए। तो आज का हमारा टॉपिक है word problems, practice set 1.5 word problems. जो लीनियर इक्वेशंस पे Word प्रॉब्लम्स डिपेंड है, Word प्रॉब्लम्स को सॉल्व कैसे करना है, ये पूरी की पूरी बातें आप इस video में हम सीखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। video शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, India's first social e learning platform Noon Academy is here. M H board class nine to twelfth, Maharashtra board की क्लास नाइन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की पूरी की पूरी classes आपको यहाँ पर मिलने वाली है बिल्कुल free. Daily free live classes till exam are done, free notes at the end of class, MCQ preparatory sessions, M H C E T और नीट की गाइडेंस भी आपको मिलने वाली है, अनलिमिटेड डाउट क्लियरिंग सेशंस भी होने वाले हैं। ये पूरी बातें आपको मिलने वाली है बिल्कुल फ्री। तो जाइए जल्दी से जाकर नून अकेडमी ऐप को डाउनलोड कीजिए और फ्री classes का मज़ा उठाइए। चलिए video को शुरू करते हैं। पहले तो हम देखेंगे Word प्रॉब्लम्स को सॉल्व कैसे करना होता है, कैसे इक्वेशन बनाना होता है। उसके लिए एक एक्टिविटी दी गई है। तो एक्टिविटी में देखेंगे, I am सार्थक, ये सार्थक है, my present age is x year, Sarthak की प्रेजेंट एज एक्स ईयर्स है। I am Sakshi, Sakshi Sakshi present age age is y years. तो सार्थक की एज कितनी हुई, एक्स ईयर्स, साक्षी की एज वाई ईयर्स। तो पहली कंडीशन देखेंगे यहाँ पर, the sum of the present ages of Sarthak and Sakshi. Sum sum करना है मतलब दोनों की addition, x plus y, x plus y is equal to x plus y is equal to twenty five. Then second condition देखेंगे यहाँ पर, four years ago, four years ago मतलब क्या होगा, प्रेजेंट एज एक्स ईयर्स है, सार्थक की प्रेजेंट एज क्या है, एक्स ईयर्स। तो फोर ईयर्स एगो क्या बनेगा, देखिए फोर ईयर्स एगो, तो एक्स माइनस वाई ये एज बनेगी, किसकी किसकी एज होगी, सार्थक की एज, और y minus y minus four ये किसकी एज होगी, साक्षी की, फोर ईयर्स एगो। तो इक्वेशन क्या बनेगा देखेंगे, रफ में सॉल्व करेंगे। तो पहले तो कंडीशन दी गई है four years ago Sakshi's age, Sakshi की एज क्या है, four years ago y minus four है, is equal to was three years less than Sarthak's age at that time. Sarthak की एज कितनी है that time, x minus four, ये देखिए फोर ईयर्स एगो, उससे भी थ्री ईयर्स कम मतलब minus three, three years less, तो माइनस थ्री किया, तो क्या बना यहाँ पर एक्स माइनस सेवन। तो क्या करेंगे आगे देखिए, y minus four is equal to x minus seven, तो y is equal to x minus seven plus four that is equal to, तो अब इस x को यहाँ पर लाएंगे, y minus x is equal to minus seven plus four that is minus three. अब y minus x की जगह पे हम क्या करेंगे, x minus y, तो यहाँ पर माइनस थ्री का क्या होगा, प्लस थ्री, Okay, x minus y is equal to three, ये बना हमारा equation, x minus y is equal to three. Okay, then third third condition जो है अपनी, थर्ड कंडीशन क्या है, Sarthak's age is less by eight than double the age of Sakshi. Sarthak की एज कितनी है, एक्स ईयर्स है, तो x is equal to क्या बनेगा, एट ईयर्स लेस, लेस यानी माइनस एट, किससे less, than double the age of Sakshi. Sakshi की एज वाई, वाई double of y मतलब two y, two y minus eight, ये बना हमारा इक्वेशन। तो कुछ इस तरह से हमें इक्वेशन बनाने हैं और उन्हें फिर सॉल्व करना है। इसी तरह से हम Word problem सॉल्व करेंगे। तो देखिए डायरेक्टली हम प्रैक्टिस सेट पे जाएंगे। Practice set 1.5 question number first यहाँ पे दिया गया है। क्या है, two numbers differ by three, two numbers differ by three, दो नंबर्स दिए गए हैं उनका डिफरेंस थ्री है। ये हमारी पहली condition, first condition. The sum of, the sum of twice the smaller number and thrice the greater number is 19, ये दूसरी कंडीशन। तो दोनों कंडीशन में दो नंबर की ज़रूरत है हमें, तो दो नंबर कंसिडर कर लेंगे, स्मॉलर नंबर और greater number. Let let smaller number be y, let smaller number be y and greater number be x. तो इन दोनों को कंसिडर कर लेंगे, ग्रेटर नंबर बी एक्स। तो डिफरेंस क्या है, दोनों में डिफरेंस है differ by three, that means greater number x minus smaller number y is equal to three by first condition equation first. Condition first क्या है, कंडीशन फर्स्ट है x minus y equal to three. Condition second क्या है, देखिए the sum of twice the smaller number, twice the smaller number, smaller number है y, that means two y, and thrice the greater number, that means greater number x, three x, और इन दोनों की सम मतलब एडिशन इज इक्वल टू कितनी है, 19। ये बना हमारा सेकेंड इक्वेशन। अब हमें इस इक्वेशन को सॉल्व करना है। कोई भी मेथड आप यूज़ कर सकते हैं, अगर आपको सॉल्व करना नहीं आता तो इससे पहली video आप हमारी देख सकते हैं, पार्ट वन टू थ्री एंड फोर, उसमें पूरी की पूरी मेथड्स आपको बताई गई है। तो उसमें से एक मेथड है एलिमिनेशन मेथड, जो हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं। इक्वेशन फर्स्ट एंड सेकंड, दूसरी मेथड से यूज़ सॉल्व किया तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो आपको फुल मार्क्स मिल जाएंगे। तो x minus y equal to three, three x plus two y is equal to nineteen. Elimination method में क्या होता है कि वहाँ पर कोई कोई एक टर्म सेम होनी चाहिए दोनों इक्वेशन में, जिसे हम एलिमिनेट कर सकेंगे। तो यहाँ y दिख रहा है इक्वेशन फर्स्ट में, तो नीचे जो है टू वाई दिख रहा है हमें, तो टू वाई और टू वाई कॉमन बनाएंगे हम इसे। तो इक्वेशन फर्स्ट को टू वाई आने के लिए टू से मल्टीप्लाई करेंगे। क्या करेंगे, मल्टीप्लाई Multiply equation 1 by 2. 2 से मल्टीप्लाई करने के बाद ये x का कोएफिशिएंट क्या है यहाँ पर इक्वेशन 1 में, coefficient of x, coefficient of x is 1, 2 1 ज़ा 2, दैट मीन्स 2x बनेगा। यहाँ पर भी क्या है कोएफिशिएंट y का, माइनस वन, टू वन ज़ा टू, मतलब minus two, y as it is, और यहाँ पर टू थ्री ज़ा सिक्स, तीनों टर्म्स को 2 से मल्टीप्लाई कर दिया, इक्वेशन 3 बना हमारा यहाँ पर। तो इक्वेशन 3 बनने के बाद में इक्वेशन 1 को साइड में रख देंगे। उसके बाद equation second and third solve करेंगे। सॉल्व करना कैसे है, plus two y minus two y cancel करना है और उसके लिए करनी पड़ेगी एडिशन। अगर सेम साइन हुए तो सब्ट्रैक्शन करना पड़ता है, यहाँ पर डिफरेंट साइन है तो हम एडिशन करेंगे। Adding equation, adding equation 2 and 3। तो एडिशन कैसे होगी देखिए, three x plus two y is equal to nineteen plus two x minus two y is equal to six. Therefore plus 2y minus 2y cancel, then 3x plus 2x 5x is equal to 19 plus 6 25। तो यहाँ पर क्या बनेगा, 5x multiply five, five multiply में है, यहाँ पर डिवाइड में जाएगा राइट हैंड साइड में, तो x is equal to क्या बनेगा, x is equal to 25 upon 5, that is equal to x, x equal to 5, x equal to 5। क्या बना equation, x equal to 5, value क्या है x equal to 5। इसे पुट करेंगे, put x is equal to 5 in equation 1। तो देखिए क्या बनता है यहाँ पर इक्वेशन 1 में पुट करने के बाद। तो इक्वेशन 1 क्या है, इक्वेशन 1 है x minus y is equal to 3, therefore x equal to 5 put करेंगे, minus y as it is equal to 3, then minus y as it is, 3 as it is, plus 5 जो है राइट हैंड साइड में जाकर क्या बनेगा, minus five, that is equal to minus two, that means minus y is equal to minus two. तो माइनस माइनस कैंसिल कर देंगे, y is equal to क्या आया answer, y is equal to 2। तो यहाँ पर आंसर क्या लिखना है, आंसर जो क्वेश्चन जैसे पूछा गया find the numbers, the numbers are, the given numbers are, answer क्या लिखेंगे, the given numbers are, given numbers, the given numbers are 5 and 2। अब कंडीशन चेक करेंगे एक बार, आंसर राइट है या रॉन्ग है। तो देखिए टू नंबर्स डिफर बाय 3, इनका डिफरेंस 3 होना चाहिए, 5 माइनस 2 वी गेट 3, मतलब पहली कंडीशन तो राइट है। Sum of twice the smaller number, smaller number का ट्वाइस मतलब टू टू ज़ा फोर, और ग्रेटर नंबर का थ्राइस, थ्राइस मतलब फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, इन दोनों की एडिशन कितनी होनी चाहिए, दोनों की एडिशन 19, 15 प्लस 4 19, मतलब राइट, ये आंसर हमारा राइट है। ओके, कुछ इस तरह से हमें ये इक्वेशन सॉल्व करना है। देखेंगे अगला क्वेश्चन।
देखिए एक एक्टिविटी फॉर्म में क्वेश्चन दिया गया है जिसे सॉल्व करना है। पहले तो यहाँ पर एक रेक्टेंगल है, क्या दिया गया है? Rectangle. I am a rectangle, जिसकी चारों साइड्स दी गई है। यहाँ पर ये चारों साइड की वैल्यूज है। तो find the values of x and y first. तो एक्स एंड वाई के लिए क्या करना है? एक्स एंड वाई के लिए हमें करना है इक्वेशन बनाना है, और उसके बाद इक्वेशन बनाने के बाद उसे सॉल्व करके एक्स और वाई की वैल्यूज मिलेगी। तो पहला इक्वेशन कैसे बनेगा? तो यहाँ पर देखिए रेक्टेंगल की साइड दी गई है, तो अपोजिट साइड कैसे होती है रेक्टेंगल की? Yes, opposite sides of rectangle, opposite sides of rectangle are congruent. Okay, equal होगी, कॉन्ग्रुएंट होगी, मतलब two x plus y, two x plus y plus eight is equal to four x minus y. इसे सॉल्व करेंगे क्या बनेगा? टू एक्स, ये ये फोर एक्स यहाँ पर आएगा, माइनस फोर एक्स होगा, plus y as it is रहेगा, ये माइनस वाई यहाँ पर आकर प्लस वाई बनेगा, प्लस एट यहाँ जाएंगे तो माइनस एट बन जाएंगे। तो कुछ इस तरह से सॉल्व करना है। Two x minus four x that is minus two x plus y plus y plus two y is equal to minus eight. तो स्टार्टिंग में माइनस नहीं रखते हम, तो क्या करेंगे अब इसे आ, शायद हम ऐसे भी कर सकते हैं, टू से डिवाइड कर सकते हैं। उसके पहले हम क्या करेंगे, टू एक्स माइनस का प्लस कर दिया, ये प्लस का माइनस हो जाएगा और ये माइनस का प्लस हो जाएगा, साइंस चेंज कर दिया। ओके, टू से डिवाइड करेंगे, टू वन ज़ा two, x as it is, two one ज़ा two, y as it is, two four ज़ा एट, इक्वेशन वन बना हमारा। उसके बाद उसके बाद क्या करना है, उसके बाद करना है सेकेंड इक्वेशन, दूसरी दो साइड्स, मतलब x plus four is equal to two y. तो क्या करेंगे, x एज इट इज़ रख देंगे, टू वाई यहाँ पर लाएंगे, माइनस टू वाई बनेगा, तो प्लस फोर को इधर डाले राइट हैंड साइड में, माइनस फोर बन जाएगा, इक्वेशन सेकंड बना। तो क्या करेंगे, x और x कैंसिल कर सकते हैं हम, x कैंसिल कर सकते हैं, मतलब क्या कर सकते हैं, मतलब कि हम यहाँ पर दोनों की एडिशन तो नहीं कर सकते, अगर एडिशन की तो x plus x two x बन जाएगा। तो यहाँ पर क्या करना है, सब्ट्रैक्शन करना है। क्या करना है, subtraction, subtract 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 equation equation second from first. तो क्या करेंगे, equation second from first, x minus y is equal to four minus x minus two y is equal to minus. तो सब्ट्रैक्शन के टाइम पे साइन चेंज करना है, प्लस एक्स है माइनस एक्स हो जाएगा, प्लस टू वाई है माइनस टू वाई है प्लस टू वाई बन जाएंगे, तो is equal to minus four है तो प्लस फोर बन जाएगा, that is equal to x x cancel, plus x minus x cancel, minus y plus two y, that means y remains, minus two y plus two y में से वाई गया एक, तो एक वाई यहाँ पे बच गया, तो four plus four, four plus four that is equal to eight. तो y is equal to क्या बना यहाँ पर, 8। सिमिलरली पुट करेंगे वैल्यू यहाँ पर, put y is equal to 8 in equation, y is equal to 8 in equation, कौन से वाले में पुट करेंगे, इक्वेशन फर्स्ट में पुट करेंगे, इक्वेशन फर्स्ट। तो क्या बनेगा, therefore, therefore x minus y is equal to 4 और उसमें x, x as it is minus y की value 8 is equal to 4, therefore x is equal to 4 minus 8 right hand side में भेजेंगे तो प्लस 8 बन जाएगा, that is equal to 12, x equal to 12। Okay, तो कुछ इस तरह से हमने x और y की वैल्यूज फाइंड कर ली। उसके आगे की स्टेप क्या है, आगे की स्टेप है find the my perimeter and area. तो पेरीमीटर एंड एरिया का फार्मूला पहले लिख लेंगे। What is the formula of perimeter? Perimeter of rectangle, perimeter of rectangle is equal to, perimeter of rectangle is equal to sum of all sides. मतलब क्या बनेगा, देखिए यहाँ पर, तो ये जो है all sides two x plus y plus eight, two x plus y, पहली साइड क्या है two x plus y plus eight plus, ये पहली साइड बन गई। दूसरी साइड देखिए, दूसरी साइड क्या है, दूसरी साइड है एक्स प्लस फोर, दूसरी साइड है एक्स प्लस फोर। तीसरी साइड देखिए, तीसरी साइड क्या है, तीसरी साइड है four x minus y, four x minus y plus four x minus y, और last two y, last side क्या है टू वाई। ओके, तो कुछ इस तरह से हमने ये फार्मूला यहाँ पर, यहाँ पर साइड्स की सम करके दिखाई गई है, यानी कि पेरीमीटर हमने फाइंड आउट किया है। अब यहाँ पर वैल्यू डालेंगे, वैल्यू पुट करेंगे। क्या है value, what is the value of x and what is the value of y. Y is equal to eight, x equal to twelve, x equal to twelve, y equal to eight, x equal to twelve, value of x put कर दी twelve, value of y eight plus eight as it is plus value of x फिर से एक बार twelve plus four as it is plus four in bracket value of x फिर से एक बार twelve minus value of y eight plus two into value of y that is eight, that is equal to twelve two ज़ा twenty four plus eight plus eight plus twelve plus four, ये पूरी की पूरी एडिशन कर देंगे यहाँ पर। क्या होगी, sixteen plus four twenty plus twelve thirty two plus four twelve ज़ा 48 minus 8 plus 8 to ज़ा 16। तो अब सिंप्लीफिकेशन कर देंगे इसका, 24 plus 32 56, 56 plus 48, 56 plus 48 104, 104 plus 16, 104 plus 16 120, 120 minus 8 that is 112 units. क्या हुआ पेरीमीटर? पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल क्या हुआ? 112 यूनिट्स। तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल अब क्या करेंगे, एरिया ऑफ रेक्टेंगल, ये हमारा पहला आंसर बना पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल। उसके बाद करेंगे area of rectangle, area of rectangle is equal to, देखिए यहाँ पर हमें करना है लेंथ इनटू ब्रीड्थ, तो ये, ये लेंथ ले लेंगे और ये ब्रीड्थ ले लेंगे। ओके, तो फोर एक्स माइनस वाई और two y multiply by two y, length into breadth, four x minus y ये हो गई हमारी length multiplied by breadth, breadth कितनी है two y, therefore four x value put कर देंगे यहाँ पर, फोर एक्स क्या है value, four into value of x, value of x है twelve plus sorry minus value of y eight multiply by two into value of y eight, that is equal to, that is equal to four into twelve forty eight minus eight multiply by eight to the sixteen, that is equal to forty into sixteen, six four zero centi units square. Okay, और एरिया क्या बना, area is equal to six four zero units square. Okay, तो इतना जो है हमारा एरिया और पेरीमीटर हमें यहाँ पर मिल गया क्वेश्चन नंबर सेकंड में। कुछ इस तरह से हमें ये प्रॉब्लम्स सॉल्व करना है, ऐसे वाले Word प्रॉब्लम्स। तो देखिए आगे देखेंगे, आगे एक और क्वेश्चन देखेंगे क्या है question third, the sum of father's age and twice the age of his son is 70। Sum of father's age, father's age and twice the age of his son is 70. If we double the age of father and add it to the age of son, it, uh, the sum is 95. अब ये सेकंड कंडीशन तो बाद में देखेंगे, पहले फर्स्ट पहले लिख लेंगे। Let, let father's age be Let father's age be x years and son's age be y years. तो क्या है पहली कंडीशन? कंडीशन फर्स्ट क्या है? कंडीशन फर्स्ट क्या है? देखिए यहाँ पर कंडीशन फर्स्ट है sum of father's age. Father's age क्या है? X है, and twice the age of son. Twice the age of son क्या है? Y. ट्वाइस y मतलब two y, that is equal to seventy. Simple है, पहला इक्वेशन बन गया यहाँ पर। कंडीशन सेकंड क्या है अब देखेंगे। सेकंड कंडीशन एक ही बार में पूरा इक्वेशन अगर पूरी दोनों कंडीशन पढ़ी तो कंफ्यूज हो जाएंगे, तो एक एक करके हमने दो कंडीशन पढ़ने वाले हैं। If we double the age of father, if we double the age of father मतलब फादर की एज एक्स है उसे डबल कर देंगे, टू एक्स कर देंगे, and add it to the age of his son. Son की जो एज है उसमें ऐड करेंगे। एज क्या है सन की? वाई प्लस वाई कर देंगे, इज इक्वल टू क्या बनेगा? 95। तो ये बना इक्वेशन सेकंड। तो अब क्या करना है? एलिमिनेशन मेथड यूज़ करना है। तो एलिमिनेशन मेथड के लिए क्या ज़रूरी है? यहाँ पर एक कॉमन टर्म ज़रूरी है जो कि यहाँ पर नहीं है। उसे क्या करेंगे फिर, ये दिख, दिख रहा है यहाँ पर टू वाई, तो यहाँ पर टू वाई बनाने की कोशिश करेंगे। तो उसे कैसे बनाएंगे? इक्वेशन सेकंड को टू से मल्टीप्लाई करके, multiply multiply equation second by two, two से मल्टीप्लाई करेंगे, टू टू ज़ा फोर, फोर एक्स बना यहाँ पर, यहाँ कुछ भी नहीं मतलब वन है, टू वन ज़ा two, two y is equal to ninety five two ज़ा वन हंड्रेड नाइन्टी, इक्वेशन थ्री बना। ओके, इसे बाजू में रख देंगे, वन एंड थ्री सॉल्व करेंगे, वन एंड थ्री। अगर समझो हमने एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व किया तो हमें इसे करना है एडिशन। अगर हमने की सपोज एडिशन या सब्ट्रैक्शन दोनों में से कोई तो भी एक बात हम कर सकते हैं। तो एडिशन अगर सपोज की तो two x two y plus two y four y बन जाएगा, एलिमिनेट नहीं होगा, कैंसिल नहीं होगा। तो हमें कैंसिल करना है, तो कैंसिल करना है तो क्या करेंगे? सब्ट्रैक्शन कर देंगे। Subtraction two y minus two y cancel हो जाएगा। फिर सब्ट्रैक्ट क्या करना है? Subtract equation one from two, one from three. Okay, तो क्या करना है? Four x plus two y is equal to one hundred ninety minus दूसरा इक्वेशन क्या है, सब्ट्रैक्ट क्या करना है? Two x plus y, sorry x plus two y, x plus two y is equal to seventy. Okay, तो ये साइन चेंज कर देंगे सब्ट्रैक्शन के समय, minus minus and minus plus two y, ये माइनस बना, ये माइनस टू वाई कैंसिल, तो four x minus x that is three x is equal to one hundred ninety minus seventy that is one hundred twenty. तो three x equal to one hundred twenty मतलब x equal to one hundred twenty minus one hundred twenty upon three, forty three, four three ज़ा ट्वेल्व मतलब फोर और zero as it is, x equal to forty.
X क्या है? X is the age of father. Father कितने साल के हैं? फोर्टी, चालीस साल के हैं। तो अब एज ऑफ सन क्या होगी वो फाइंड आउट करेंगे। ये इक्वेशन फर्स्ट में पुट करेंगे, और क्या पुट करेंगे? इक्वेशन फर्स्ट में x इक्वल टू फोर्टी, या इक्वेशन सेकंड में भी पुट कर सकते हैं। Put put x equal to forty in equation second. तो क्या है इक्वेशन सेकंड? इक्वेशन सेकंड है two x plus y is equal to ninety five. उससे क्या बनेगा? उससे बनेगा two in bracket value of x forty plus y as it is is equal to ninety five. Then two into forty that is eighty plus y is equal to ninety five, और उसके बाद y as y as it is रख देंगे यहाँ पर is equal to ninety five as it is. ये एटी जो है प्लस है वो राइट हैंड साइड में जाकर क्या बनेगा? माइनस एटी बनेगा। तो क्या आया answer? Answer is fifteen, y is equal to fifteen. तो देखिए कुछ इस प्रकार हमें ये सॉल्व करना है। तो अब आंसर लिखना है। Word problem का आंसर हमेशा वर्ड में ही लिखना है, जैसे सवाल पूछा गया हो। Find their present ages. Their ages यानी क्या? Age of father and age of son. Age of father is, age of father is forty years and age of son is fifteen years. तो ये है हमारा आंसर। तो एक बार चेक कर लेंगे। सम ऑफ फादर्स एज, पहली कंडीशन देखिए, sum of father's age, father's age है forty years and twice the age of son, son son की एज है फिफ्टीन, उसका ट्वाइस यानी फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी यानी प्लस थर्टी, दोनों की एडिशन कर दी, कितना बना? सेवेंटी बना। पहली कंडीशन में क्या दिया गया है? सेवेंटी दिया गया है, यानी कि आंसर क्या है हमारा? करेक्ट है। ओके, तो कुछ इस प्रकार से हमें ये क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं। एक और क्वेश्चन देखेंगे। देखिए, the denominator of a fraction is four more than twice its numerator. The denominator of a fraction is four more than twice its numerator. Denominator becomes twelve times the numerator if both the numerator and denominator are reduced by six. Find the fraction. देखिए अब यहाँ पर फ्रैक्शन कंसिडर करना है। Let let x upon y is the given fraction, given fraction. Okay, तो क्या बना? X upon y is the given fraction. और उसमें भी कंडीशन फर्स्ट क्या दी गई है, देखिए कंडीशन फर्स्ट, ये समझ में लेना ज़रूरी है। कंडीशन अगर समझ में आ गई तो आधा एग्जाम्पल वहीं पे सॉल्व कर सकते हैं। Denominator of a fraction is four more. Denominator क्या है? Y है, that means y is equal to four more यानी कि plus four, four more plus four किससे? Then twice its numerator. Numerator कौन है? X, उसकी क्या करनी है? ट्वाइस। ये बन गया हमारा इक्वेशन। ओके, the denominator of becomes twelve times the numerator if both the numerator and denominator are reduced by six.
क्या है, denominator becomes 12 times numerator. Denominator क्या है, y है, तो 6, वो क्या बनेगा, y is equal to 12 times the numerator, 12 times numerator क्या है, न्यूमरेटर क्या है, x। लेकिन कंडीशन ऐसी है कि if both are reduced by 6, ये देखिए रिड्यूस्ड बाय 6 मतलब इसमें से माइनस सिक्स करना है और इसमें से भी माइनस सिक्स करना है। तो ये बनी हमारी कंडीशन सेकंड। इसे सॉल्व करेंगे इक्वेशन मिल जाएगा। दैट मीन्स क्या बनेगा यहाँ पर, y माइनस सिक्स, तो y minus six as it is, twelve into x twelve x minus twelve six ज़ा सेवेंटी टू। ओके, तो अब क्या करेंगे, ट्वेल्व एक्स इधर लाएंगे तो क्या बनेगा, minus twelve x plus y as it is is equal to minus seventy two, और ये माइनस सिक्स इधर आने के बाद में क्या बनेगा, प्लस सिक्स। तो पूरे के पूरे साइन चेंज कर देंगे, twelve x minus plus y का क्या होगा, minus y is equal to seventy two plus और प्लस सिक्स क्या होगा, माइनस सिक्स। ओके, तो कुछ इस तरह से। तो क्या बना equation, twelve x minus y is equal to sixty six. Okay, तो ये बना हमारा इक्वेशन सेकंड। अब वैल्यू देखिए यहाँ पर सॉल्व करने ज़्यादा सोचने वाली बात नहीं है। Y is equal to two x plus four, ये जो वैल्यू है ये सब्सटीट्यूट करना है हमें इस इक्वेशन में, क्योंकि ये भी हम कर सकते हैं, डायरेक्टली वैल्यू पुट कर देंगे। Put y is equal to two x plus four in equation second. तो क्या बनेगा इक्वेशन, इक्वेशन बनेगा twelve x minus y is equal to sixty six, original equation है, उसमें क्या करना है, twelve in bracket twelve x, twelve x minus value of y, value of y क्या है, टू एक्स ब्रैकेट में ले लेंगे, two x plus four is equal to sixty six. तो अब देखिए twelve x as it is हुआ, minus two x minus two x plus four y minus, बाहर माइनस है तो क्या बनेगा, साइन चेंज हो जाएगा, that is equal to sixty six. अब क्या है यहाँ पर, twelve x minus two x that means ten x. Okay, तो ये माइनस फोर जो है राइट हैंड साइड में डाल देंगे, सिक्सटी सिक्स प्लस फोर बन जाएगा, that means x equal to ten x equal to ten x equal to seventy और x equal to x equal to seven, x equal to seven, ten seven ज़ा सेवेंटी थ्री। अब x इक्वल टू सेवन मिलने बाद में y कैसे फाइंड आउट करना है, y is equal to two x plus four equation one में दिया गया है, y is equal to two x plus four, that means y is equal to two in bracket value of x seven plus four as it is, that is equal to seven two ज़ा fourteen plus four that is equal to eighteen. तो y is equal to क्या आया आंसर, एटीन। तो आंसर क्या लिखना है हमें यहाँ पर, x equal to seven y equal to eighteen, ऐसे नहीं लिखना है, कैसे लिखना है, find the fraction, that means the given fraction is, the given fraction is x upon y जो लिखा था उसे क्या लिखेंगे, x 7 है, y 18 है, seven upon eighteen. Okay, this is the required fraction. तो कुछ इस तरह से हमें ये वाले इक्वेशंस सॉल्व करना है जिसे हम वर्ड प्रॉब्लम्स कहते हैं। तो एक और एग्जांपल लेंगे और उसके बाद में ये video यहीं पर, अ, रुका देंगे। एक लास्ट वाला एग्जाम्पल जो कि है कुछ इस प्रकार। Two types of boxes, two types of boxes A and B are to be placed in a truck having capacity of 10 tons. एक ट्रक है उसकी कैपेसिटी है 10 tons. When 150 boxes of type A and 100 boxes of type B are loaded in the truck, it weighs 10 tons. मतलब कैपेसिटी पूरी हो जाती है। पहले तो लिख लेंगे, क्या करेंगे, कैपेसिटी ऑफ ट्रक कितनी है, capacity of truck is equal to 10 tons is equal to 10,000 kilograms. Okay, 10,000 kilograms. तो वेट ऑफ बॉक्स क्या फाइंड करना है, find the weight of each type of box. क्या करना है, वेट फाइंड करना है। तो वेट कंसिडर कर लेंगे, क्या करेंगे, weight of box A, weight of, weight of box A be x kilograms and weight of box B, weight of box B be y kilogram. तो देखिए अब यहाँ पर कंडीशन समझ में आनी चाहिए। कंडीशन क्या है, पहली कंडीशन तो ऐसी है, देखिए पहली कंडीशन है 150 boxes of type A and 100 boxes of type B. Simply लिख लेंगे 150। Condition first, 150 boxes of type A, A क्या है, x, x kilogram, यानी कि 150 x, and 100 boxes of type B, 100 type B weight कितना है, y, यानी कि 100 y। Then truck weights 10 tons, उसका वेट कितना बनेगा, 10 टन्स, यानी कि किलोग्राम में लिया वाला है तो किलोग्राम में लिख लेंगे 10,000, 10 टन नहीं लेना है, 10,000 लेना है, यानी कि 10,000 किलोग्राम्स। तो इसे डिवाइड किससे करना है, डिवाइड करना है 50 से। 53 ज़ा, पहले एक, एक काम करेंगे, पहले तो 0 0 कैंसिल कर देंगे, एक एक 0 कैंसिल हो जाएगा। उसके बाद फाइव थ्री ज़ा, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, थ्री एक्स, फाइव टू ज़ा ten, two y, that is equal to five two ज़ा टेन, दो zero as it is, equation 1 बना हमारा। सेकेंड कंडीशन क्या है, देखिए सेकेंड कंडीशन भी कुछ इसी तरह है। Condition second, देखिए यहाँ पर but when one two hundred sixty boxes of type A, type A के कितने बॉक्स है, 260, उसे एक्स लगाएंगे टाइप ए का वेट, और it can still accommodate 40 boxes of type B, it can still accommodate 40 boxes of type B, मतलब क्या बनेगा देखिए प्लस फोर्टी वाई, जब जाकर उसकी so it's fully loaded, fully loaded मतलब कितने, 10,000 किलोग्राम्स, 10,000, यहाँ पर भी एक एक ज़ीरो कट कर देंगे। अब क्या करना है, अब हमें करना है यहाँ पर देखिए इक्वेशन फर्स्ट में टू वाई है, तो कैसे भी करके हम यहाँ पर टू वाई ला सकते हैं या नहीं ये सोचना है। तो एलिमिनेशन मेथड के लिए तो क्या करेंगे, टू वाई लाने के लिए टू से डिवाइड करना पड़ेगा, टू से डिवाइड करना पड़ेगा, यानी कि यहाँ पर क्या आएगा, टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, थर्टीन एक्स प्लस टू टू ज़ा फोर, two y as it is, two five ज़ा टेन, दो zero as it is, equation बना सेकेंड। ओके, तो यहाँ पर इक्वेशन फर्स्ट और इक्वेशन सेकंड में जैसे कि आप देख सकते हैं टू वाई टू वाई कॉमन है, हम कर सकते हैं एडिशन या फिर सब्ट्रैक्शन, लेकिन एडिशन अगर सपोज करने वाले हैं तो देखिए two y plus two y क्या बनेगा, फोर वाई बनेगा। कैंसिल करना है हमें, हमें क्या करना है, कैंसिल करना है, तो क्या करेंगे, उसकी सब्ट्रैक्शन कर देंगे। बड़ा इक्वेशन है, बड़े, बड़ी वैल्यू कौन सी है, 500, मतलब equation second, subtract equation one, subtract equation one from equation one from two, तो क्या होगा यहाँ पर, यहाँ पर होगा thirteen x plus two y is equal to five hundred minus, उसके बाद इक्वेशन क्या है, three x plus two y is equal to two hundred. Subtraction के टाइम साइन चेंज करना है, minus minus minus, thirteen x minus three x that is ten x plus two y minus two y cancel, that is equal to five hundred minus two hundred three hundred, zero zero cancel, x equal to thirty, यानी कि टाइप ए जो बॉक्स है उसका वेट कितना है, थर्टी किलोग्राम। टाइप बी का निकाल लेंगे, put x equal to thirty, put x equal to thirty in equation first. Equation first क्या है, three x plus two y is equal to two hundred. Value put कीजिए, three into value of x thirty plus two, two y as it is that is equal to two hundred, thirty three ज़ा ninety plus two y as it is is equal to two hundred. और उसके बाद, उसके बाद क्या करना है, two y is equal to, two y is equal to two hundred, ये प्लस नाइन्टी राइट हैंड साइड में जाकर क्या बनेंगे, minus ninety, that is one hundred and ten. Two y is equal to one hundred and ten, so y is equal to क्या बनेगा, one hundred and ten upon two, that is equal to fifty five. तो y is equal to क्या आया हमारा, fifty five, x equal to thirty, y equal to fifty five. That means answer क्या लिखेंगे, आंसर लिखेंगे weight of type A box, weight of type A box जो कि था x, type A box is value of x क्या आई 30, यानी कि 30 kilograms and weight of weight of type B box is 55 kilograms. तो कुछ इस तरह से हमें ये वाले इक्वेशंस सॉल्व करना है, जो कि जिन्हें हम Word प्रॉब्लम्स कहते हैं। अब यहाँ पर तो हम रुक जाएंगे। अगर जो भी आपके सवाल है, जो भी आपको समझ में नहीं आया होगा या जो भी कोई आपको प्रॉब्लम है, वो आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, उससे मैं अगली video में कवर करने की कोशिश करूँगा। आपको अगर ये video पसंद आई, अगर आपको मेरे पढ़ाया हुआ पसंद आ रहा है तो आप मेरे video को लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तब तक के लिए यहाँ ही रुकते हैं। Thank you.